नमस्षकार वोटनीबी के हिंदी रीकाप में आपका स्वागत है मैं स्मृती आज आज आपको 20 जूलाई के ट्रेट्स के बारे में बताना चाहूंगी सबसे पहले हम उन ट्रेट्स की बात करेंगे जो हमने आज बंद किये है तो उसके लिए सबसे पहले हम 20 जुलाई के ट्रेट का एक फिल्टर लगा लेंगे डेट फिल्टर लगा लेने से हमें सिर्फ वो ट्रेट्स दिखाई देंगे जिनको हमने आज बंद किया है तो ये 20 जुलाई के सारे ट्रेट्स हैं जो हमने आज बंद किया है तो सबसे पहला trade आप यहां देख सकते हैं यह bank nifty का 33,000 का put है जो कि एक long put है इसे हमने आज 2300 रुपे के नुक्सान पर book किया है इसके अलावा हमारा एक order trade है जो कि 35,500 के put का है bank nifty का ही यह एक short trade था तो इसमें हमें तकरीबन 1970 रुपे का मुनाफ़ा हुआ है इसके अलावा bank nifty का एक और long था हमारे पास जो कि अगस्त के expiry का था 36,000 का यह call है और इस trade में हमें तकरीबन 3650 रुपे का मुनाफ़ा हुआ है यह bank nifty के 20 दिन के सबसे high zone पे पहुचने वाले trades में से थे इसके अलावा हमारे पास अगस्त का 35,800 का एक short call था जिस पे तकरीबन हमें 6,168 रुपे का नुकसान हुआ है यह trade हमने काफी दिन से carry कर रखा था जो कि delta reduce करने के लिए यह trade था हमारे पास उसके अलावा हमारे पास bank nifty के weekly expiry का 35,700 का put का short trade था जिसकी दो quantities हमारे पास थी इस पे तकरीबन हमें 11,33 रुपे का मुनाफ़ा हुआ है तो कुल मिलाकर आज हमें 1720 रुपे का नुकसान हुआ है 10 दिन के positive trades के बाद यह हमें 10 दिन के बाद आज 11 दिन यह पहला हमें नुकसान हुआ है जिसमें हमें 1720 रुपे का नुकसान हुआ है अब मैं आप लोगों को वो trades बताना चाहूंगी जो हमारे अभी भी खुले हुए है यह हमारा SaaS online site है जिस पे आप देख सकते हैं हमारे पास bank nifty का 34,000 के put का long के दो quantities है यह हमने अपना margin manage करने के लिए यह trades ले रखे हैं इसके अलावा हमने निफ्टी के 16,500 का call का long trade लिया है एक quantity है हमारे पास और हमारे पास bank nifty के अगस्त के 36,500 के expiry की 500 के अगस्त के expiry के call है जो की एक long trade है जिसे हमने open रखा है इसके अलावा हमारे पास bank nifty के 35,800 के put का short trade भी है जो की दो quantities है तो इस trade के corresponding आप देख सकते हैं हमारे पास 34,000 के put का trade है जो की इसका corresponding trade है इस put spread का और यहाँ पे उसी का यह short spread है 35,800 का put bank nifty का तो यह हमारे positions हैं जो के अभी खुले हुए हैं जिन्हें लेकर हम कल 21 जुलाई को आगे जाएंगे तो जैसे 21 जुलाई को expiry है तो हम हमारे जो भी 21 जुलाई के को बंद होने वाले trades हैं उन्हें हम कल बंद करेंगे अगर आपको इन में से किसी भी trade की अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारे website waterwayb.in पर जा सकते हैं वहां आपको हमारे AM show, PM show की जानकारी मिल जाएगी और आपको एक access sheet का link में मिलेगा जिस पे click करके आप हमारे access sheet को access कर सकते हैं उस पे trade की exit, entry, किस value पे हमने लिया है, trades किस price पे हमने exit की है उसके अलावा उन trades के पीछे की strategy और rational की भी आपको विस्तर जानकारी प्राप्थ हो सकती है तो आज के लिए इतना ही नमस्कार और धन्यवाद